SUPREME COURT ने शुक्रवार को उस याचिका को खारिज कर दिया जिसमें नोटा को अधिक वोट मिलने पर चुनाव परिणाम को रद्द करने और दोबारा मतदान कराने के लिए निर्वाचन आयोग को निर्देश देने की मांग की गई थी। SC ने कहा कि वह निर्वाचन आयोग से नोटा का चुनाव में अधिकतम वोट मिलने पर चुनाव परिणाम रद्द करने के लिए नहीं कहेगा। याचिका में मांग की गई थी कि अगर चुनाव में नोटा का अधिक प्रयोग होता है तो चुनाव दोबारा कराया जाए। SC ने शुक्रवार को उस याचिका पर सुनवाई से इनकार कर दिया। मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा और जस्टिस ए एम खानविलकर व जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ की पीठ ने याचिकाकर्ता को अर्जी वापस लेने की मंजूरी दे दी। याचिका में उन उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों को दोबारा चुनाव में भाग लेने पर प्रतिबंध लगाने के लिए निर्वाचन आयोग को निर्देश देने की मांग की गई थी, जिसके चुनाव रद्द कर दिए गए। पीठ ने सुझावों को अव्यवहारिक करार दिया। पीठ ने कहा, हम इस तरह हमारे लोकतंत्र की हत्या नहीं कर सकते क्योंकि हमारे देश में चुनाव कराना एक बहुत जटिल और खर्चीला काम है। पीठ ने कहा कि आज हम यह नहीं कह सकते कि जब तक किसी को इक्यावन फीसदी मत नहीं मिलते हैं तब तक उसे निर्वाचित नहीं घोषित किया जा सकता। कोर्ट की इस सख्त टिप्पणी के बाद याचिकाकर्ता को लग गया कि उसकी याचिका खारिज हो सकती है। याचिका खारिज होने से पहले याचिकाकर्ता और उनके वकील अश्विनी कुमार उपाध्याय ने अदालत से अर्जी वापस लेने की मंजूरी देने का आग्रह किया। अर्जी वापस लेने के बाद पर कोर्ट ने उनकी अर्जी स्वीकार कर ली। अश्विनी कुमार उपाध्याय दिल्ली भाजपा के प्रवक्ता भी हैं। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में सबसे अधिक नोटा का इस्तेमाल उत्तर प्रदेश में हुआ, जहां करीब 6 लाख मतदाताओं ने अपने क्षेत्र में सभी उम्मीदवारों को नकारते हुए नोटा का बटन दबाया, लेकिन वह कुल करीब 8 करोड़ मतों का शून्य दशमलव छह प्रतिशत ही रहा। SUPREME COURT के आदेश पर ईवीएम में नोटा का विकल्प दिया गया, जिससे आप चुनाव में अपने पसंद के प्रत्याशी न होने पर नोटा बटन का प्रयोग कर सकते हैं। नोटा आने के बाद चुनाव में इसका प्रयोग बढ़ता जा रहा है।